हेलो एवरीवन, आज हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे function of a complex variable. So अभी तक हमने ये जो कॉम्प्लेक्स वेरिएबल के बारे में हम देख रहे थे, तो हम जेड के बारे में देख रहे थे कि भाई जेड इक्वल टू हम लिखते थे x plus I y, that is the one complex variable, the complex number. So उसके बारे में ही पढ़ा। अब क्या पढ़ना है हमें, ये जो कॉम्प्लेक्स वेरिएबल है जेड, उनका फंक्शन। सो हम बोलते हैं ना फंक्शन को हम एफ लिखते हैं, किसका फंक्शन चाहिए हमें, ये कॉम्प्लेक्स वेरिएबल जेड का। सो क्या लिखेंगे, एफ ऑफ जेड लिखेंगे। उसको हमें लिखना है तो क्या लिख सकते हैं, small W. Okay, so W या F of Z, that is nothing but the function of a complex variable Z. So बहुत इजी टॉपिक है वैसे, लेकिन पूरा अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। ओके, सो हमें यहाँ पे बेसिकली करना क्या है, जो भी कॉम्प्लेक्स नंबर है उसका हमें एनालिसिस करना है। गेटिंग? ओके, चलो तो ये डेफिनेशन देखते हैं पहले कि z equal to x plus I y is called complex variable and here x is a real variable and y that is known as a imaginary variable, right? Getting? मतलब इमेजिनरी नंबर। सो ये जो पार्ट है एक रियल पार्ट है और आयोटा के साथ जो भी आता है उसको हम क्या बोलते हैं, इमेजिनरी पार्ट। सो यहाँ पे ये जो रियल पार्ट इमेजिनरी पार्ट हुआ और यहाँ पे एक्स एंड वाई दोनों जो है वो क्या है, एक रियल नंबर है, रियल वेरिएबल है। चलो तो ये तो हमने ऑलरेडी पढ़ा ही था कि z equal to x plus I y क्या है वो। अब इनका मैंने बोला वैसे कि फंक्शन, ओके, यहाँ पे लिखा है if a rule और set of a rules is given by means of which it is possible to find one or more complex value W for each value of Z in a certain domain D. So D क्या है, एक domain है कॉम्प्लेक्स नंबर का, राइट। तो हमारा जो, जो भी कॉम्प्लेक्स वेरिएबल होगा वो किसके, मतलब कहाँ से बिलोंग करेगा, वो सेट डी से, domain से, राइट। सो यहाँ पे क्या लिखा है, Z belongs to D. So we say that W is a function of Z. Okay, so simple, कोई भी कॉम्प्लेक्स वेरिएबल है उसका जो फंक्शन है हम लिखेंगे एफ ऑफ जेड, वही क्या है, डब्ल्यू है, और जेड जो है वो बिलोंग्स टू क्या है, डी domain. डी क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर का जो है वो सेट है। गेटिंग? सो हमें यहाँ पे याद क्या रखना है, सिंपल ये कॉम्प्लेक्स वेरिएबल और ये, ये दो चीज़ बस याद रखो, बाकी कुछ याद नहीं रखना है। चलो अब हम आगे जाते हैं। तो वहाँ पे हमने देखा जैसे, सो Z equal to x plus i y लिखा है, u of f of z है, तो हम उनको इस तरह से लिख सकते हैं। देखो w इक्वल टू हमने लिखा ना एफ ऑफ जेड, सो इनको हम इस तरह से लिख सकते हैं u प्लस आई वी। जो z है उसको हम क्या लिखते हैं, x plus I y, getting. So यहाँ पे ये क्या है, एक्चुअली फंक्शन है कॉम्प्लेक्स वेरिएबल का, तो उनको हम लिखेंगे u plus I V. And यहाँ पे u and v क्या है, u and v are the function of two real variable x and y. So हम ऐसे लिख सकते हैं, लिखना चाहते हो तो u of x y plus i v of x y, getting. यहाँ पे लिखा है देखो w equal to u of x y plus i v x y means u and v the function of two real variable x and y. Okay, x and y के फॉर्म में हो गए u and v। अब ये जो पोर्शन है वो हम बाद में देखेंगे एक्चुअली जो भी है वो। अब हमें यहाँ पे करना क्या है बेन, तो ये ग्राफिकल रिप्रेजेंट के, अ, रिप्रेजेंटेशन के बारे में भी लिखा है यहाँ पे। ओके, ये भी इतना इम्पोर्टेंट है नहीं अभी। तो ये फिगर देखो जो हमने बोला वो, ये एक जेड प्लेन है, यहाँ पे एक हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर है देखो ये। ओके, सो उनको हमें क्या करना है, मैप करना है, गेटिंग। सो ये हमारा क्या है, एक डब्लू प्लेन है, जो ये कॉम्प्लेक्स वेरिएबल है, हमें क्या करना है उसका फंक्शन। तो ये डब्लू प्लेन लिया तो डब्लू प्लेन में क्या आएगा, यहाँ पे यू एन वी आएगा, यहाँ पे एक्स एन वाई आता है ना, जेड इक्वल टू, यहाँ पे ये है, और यहाँ पे क्या है u plus I v, getting. So यहाँ ये हमें दिया हुआ है, वहाँ से हमें यहाँ पे क्या करना है, मैप, उसको क्या बोलते हैं, मैपिंग, राइट। तो ये जो दिया हुआ है वेरिएबल उसका फंक्शन, ओके, क्या हो जाएगा ये w equal to f of z, उसको ही बोलते हैं मैपिंग। ओके, ये है domain जो z है वो, और ये क्या है हमारी रेंज। तो ये सारी जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे लिखी हुई है देखो। The set D of a complex number is called the domain. Okay, so complex number का सेट है उसको डिनोटेट किया है डी, उसको बोलते हैं domain of the function f of z, and set of a values W is the range.
of values of function w equal to f of z. So w equal to f of z is also referred as a mapping, यानी सो ये जो है सेट ऑफ z जो है मतलब कॉम्प्लेक्स नंबर का, वो क्या हो गया domain, और यहाँ पे जो ये है w उसका जो सेट है उसको क्या बोलते हैं, रेंज बोलते हैं, राइट। तो अभी तो ये थोड़ा स्टार्टिंग है, थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो तो अभी कोई प्रॉब्लम नहीं, हम आगे देखते हैं। देखो यहाँ से हमारा मेन स्टार्ट होता है। अब हमें ये पूरा चैप्टर में क्या करना है, जो कॉम्प्लेक्स नंबर है उसका एनालिसिस करना है। सो एनालिसिस करने से पहले बहुत सारे बेसिक डेफिनेशन है वो हमें समझना ज़रूरी है कि वो क्या कहना चाहता है। बहुत सारे वर्ड आएँगे, interior portion, exterior portion, neighbourhood, connected, domain किसको बोलते हैं, मतलब domain है या नहीं है, जो भी दिया है क्वेश्चन वो आ, सेट जो दिया होता है हमें वो domain है या नहीं है वो भी हमें चेक करना रहता है। एक्चुअली वो इम्पोर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू। तो सारी जो डेफिनेशन है वो हमें पहले समझना पड़ेगा कि वो एक्चुअली इसका मीनिंग क्या है, और वो बहुत इजी है वैसे। ओके, सो पहले से हम स्टार्ट करते हैं। देखो बहुत सारी यहाँ पे दी है बुक में। Distance, सो कोई भी एक circle ले लो ये, ओके, तो ये जो बीच में हमारा है सेंटर वो हम बोलते हैं उसको जेड जीरो बोलो, और ये जो भी रेडियस है वो क्या है हमारा यहाँ पे एक पॉइंट है जेड और ये है जेड जीरो। दोनों के बीच पर जो Distance है उसको क्या कहते हैं, mod of Z minus Z zero. अब वो इक्वल टू आर होगा तो सारे जो पॉइंट है इन्फिनिटी पॉइंट वो कहाँ पे आएंगे, ये circle पे ही आएंगे, गेटिंग। तो हम बोल सकते हैं कि ये क्या बता रहा है कि आर रेडियस का circle. आ, देखो यहाँ पे लिखा है, देखो ओके, ये एक circle है, उसका जो ये जो सेंटर है वो क्या है हमारा जेड जीरो, और Z minus Z zero mod equal to जो आर होगा, मतलब आप यहाँ पे ड्रॉ करो, यहाँ पे ड्रॉ करो, यहाँ पे करो, यहाँ पे सभी जगह पे रेडियस क्या रहेगी, आर ही रहेगी। तो सारे जो पॉइंट है वो यहाँ पे circle पे ही आएंगे। तो ये एक्चुअली क्या बताता है, circle बताता है, गेटिंग। और ये क्या है, Distance है mean. So distance equal to R हो जाएगा रेडियस, तो वो क्या बन जाएगा हमारा ये circle. ओके, चलो अब हम बात करते हैं ओपन डिस्क के बारे में। ये बुक में नहीं है लेकिन ये इम्पोर्टेंट है समझने के लिए। अब फिगर जो देखें हम वहाँ से हमें पता चल जाएगा कि ओपन डिस्क क्या है। अब यहाँ पे लिखा है डी, एक सेट है कॉम्प्लेक्स नंबर का, इक्वल टू ये क्या है, z belongs to C, मतलब जो z है वो नंबर है वो कॉम्प्लेक्स नंबर है, right. C means set of a complex number भी बोलते हैं उनको। ओके, यहाँ पे mod of z minus z zero less than r, यहाँ पे क्या था, इक्वल टू आर, मीन्स ये पूरा circle रेडियस कैसी रहेगी, सेम रहेगी, राइट। यहाँ पे क्या लेस देन आर, जो भी ये कॉम्प्लेक्स नंबर जेड के है, ये कॉम्प्लेक्स नंबर के जो पॉइंट है वो यहाँ पे आर पे आएंगे ना, रेडियस पे, तो ये पूरा circle बनेगा। लेकिन यहाँ पे क्या होगा, ये circle सारे, ये जो सारे हैं ना, ये पॉइंट है अभी जेड के कॉम्प्लेक्स नंबर के, राइट। लेकिन ये जो बॉर्डर है उसकी, ये सर्कमफ्रेंस हम बोलते हैं, वो वहाँ पे पॉइंट नहीं आएंगे, उसके अंदर ही पॉइंट आएंगे, तो उसको बोलते हैं ओपन डिस्क, यानी सो यहाँ पे लिखा क्या है देखो, collection of all the points inside the circle, मतलब ये एक circle है हमारा, देखो यहाँ पे सॉलिड लाइन नहीं ड्रॉ की है सर्कमफ्रेंस में, ये डॉटेड है, देखो ये, उसका मतलब क्या है कि ये जो बॉर्डर है उसका सर्कमफ्रेंस है circle का, वहाँ पे पॉइंट नहीं है, उसके अंदर है। Okay, so collection of all points inside the circle, circle पे भी नहीं होना चाहिए, ये, ये circle पे है, ऐसा नहीं होना चाहिए। सारे जो पॉइंट है वो कहाँ पे होना चाहिए, ये circle के अंदर। ओके, तो उसको बोलते हैं ओपन डिस्क। अब मैं ये बोलूँ कि सारे इनसाइड द circle, सारे जो पॉइंट है वो, और ये circle के ऊपर के भी सर्कमफ्रेंस पे भी पॉइंट आएगा, तो उसको क्या बोलते हैं हम, क्लोज डिस्क। सिंपल, देखो, सो यहाँ पे ये इक्वल टू आर है तो circle आया, यहाँ पे लेस देन आर है तो circle के अंदर सभी सारे पॉइंट आए, तो उसको बोलते हैं ओपन डिस्क। अभी क्या होगा, लेस देन इक्वल टू आ जाएगा तो रेडियस पे भी आ जाएगा। देखो ये collection of all points inside and on the circle, so circle के अंदर तो सारे पॉइंट है ही, किसके, ये जेड के, लेकिन circle के ऊपर भी है। देखो ये सॉलिड लाइन है, देखो ये, सो circle के अंदर के भी और circle के पॉइंट भी हो जाएगा, सभी का कलेक्शन हो जाएगा, तो उसको हम क्या बोलेंगे, क्लोज डिस्क। तो सिंपल से बात बहुत इजी है कि ओपन डिस्क और क्लोज डिस्क किसको बोलते हैं। तो एक circle है, उसके अंदर के सारे पॉइंट हो गए, उसको ओपन डिस्क। ये बॉर्डर जो है ना, उसका जो सर्कमफ्रेंस, वो पॉइंट कंसिडर नहीं करना है। वो पॉइंट भी आप कंसिडर करो तो उसको बोलते हैं क्लोज डिस्क। गेटिंग? सो ये सिंपल सा एक एग्जाम्पल था। अब एक और एक डेफिनेशन आती है annulus. वो एक्चुअली है क्या, annulus मतलब क्या है, अभी दो circle है मान लो, देखो यहाँ पे दिया हुआ है, देखो ये एक circle है और दूसरा circle है, बस उसके बीच का जो एरिया है, मतलब उसका जो domain है, उसके अंदर के जो पॉइंट है वो, तो दो circle है तो उसका ये जो सेंटर है वो जेड जीरो है, पहले का रेडियस आर वन है, दूसरे की रेडियस है are to है, राइट। अब ये दोनों circle के बीच में हम लेंगे पॉइंट, circle के ऊपर नहीं। देखो ये सारी जो लाइन है ये डॉटेड लाइन है, मतलब circle का जो आउटर जो लेयर है, मतलब सर्कमफ्रेंस है, उसके ऊपर के पॉइंट कंसिडर नहीं करना है। अभी ये आर वन से ज़्यादा देखो यहाँ पे है जेड माइनस जेड जीरो, मतलब ये जो है, ओके, Distance कितना होना चाहिए ये एरिया का, आर वन से ज़्यादा और are to से कम। सो ये आर वन से ज़्यादा ये साइड और are to से कम, तो ये बीच का आएगा, लेकिन ये जो बॉर्डर है उसके ऊपर के पॉइंट नहीं आएँगे, तो उसको क्या बोलते हैं, ओपन annulus. और ये जो सर्कमफ्रेंस है दोनों का, उनको भी हम कंसिडर करें, मतलब यहाँ पे लेस देन इक्वल टू कर दे तो उसको क्या बोलेंगे, क्लोज annulus. जैसे हमने open disc and close disc में देखा है वैसे ही। सो ये तो बहुत इजी है समझने के लिए, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो है यहाँ पे neighborhood ऑफ अ पॉइंट। यहाँ से बहुत सारे डेफिनेशन जो <coughs> ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इनके बेस पे से हम दो तीन और जो टर्म है वो हम सीखेंगे। So neighbourhood of a point, so ये जो डेफिनेशन लिखी है, ये जो बताया है मैंने, उसमें कुछ है नहीं। देखो वैसे आपको यहाँ पे बुक में आप बता दूँ तो यहाँ पे डायरेक्टली लिखा है, देखो the set of all the points for which mod of z minus z0 less than r is known as the neighborhood of a z0. Okay, so कैसे समझेंगे? देखो ये circle एक दिया हुआ है, कौन सा circle है ये, ओपन डिस्क है, सारे पॉइंट है, और ये जो सर्कमफ्रेंस डॉटेड है, मतलब ओपन डिस्क एक है। ओके, सो यहाँ पे भी लिखो, लिखा हुआ है delta neighbourhood of a point Z zero. So ये जो पॉइंट जेड जीरो है बीच वाला, उसका जो neighborhood पॉइंट है वो हम ऐसा भी ले सकते हैं ना। ये अभी मान लो कि ये जेड जीरो है तो ये, ये नेबर आए, ये भी नेबर आए। अभी कितने नेबर जो है हम रहते हैं घर पे, तो हमारे आसपास के जो दो घर है हम उसको नेबर बोलते हैं। हाँ, तीन चार घर के बाद जो कोई घर होगा उसको भी हम नेबर ही बोलेंगे। सो वो डिपेंड करता है डेल्टा की वैल्यू पे कि डेल्टा बाई कितना दिया हुआ है, एक्चुअली एक रेडियस जितना है, वो डेल्टा कम या ज़्यादा होगा उसी हिसाब से हमारा जो circle है वो बढ़ता जाएगा। गेटिंग? सो नेबरिंग जो पॉइंट है वो क्या होता जाएगा, इंक्रीज होते जाएँगे। गेटिंग? सो अभी डेल्टा हमें ये इतना दिया हुआ है। सो ये जो जेड जीरो है उसके ये जो सारे हैं ना, वो सारे क्या है, नेबरिंग पॉइंट है।
The complex plane is the set of all points z which lies in the open disc. Okay, so Z zero के जो है आसपास के सारे जो पॉइंट है वो कौन से है, जेड के पॉइंट है। ओके, जेड जो है हमारा कॉम्प्लेक्स नंबर, ओके, जो domain जो है हमारे ये डिस्क जो है उसके अंदर ये जेड जीरो के आसपास सारी ये जेड की वैल्यू कि वो किसमें आनी चाहिए, ओपन डिस्क के अंदर आनी चाहिए। देखो यहाँ पे क्या है, लेस देन डेल्टा है, लेस देन इक्वल टू होगा तो वो क्या हो जाएगी हमारी क्लोज डिस्क। सो एक्चुअली क्या होना चाहिए, open disc. So open disc के अंदर जेड जीरो के आसपास सारी जेड के जो पॉइंट है उनका जो सेट है उसको बोलते हैं neighbourhood, set of a neighbourhood point. Okay, और डेल्टा हमारा क्या है, एक पॉजिटिव रियल नंबर है। बहुत इजी है वैसे, आप कोई भी एक circle ले लो, अभी चलो ये है तो अभी यहाँ पे एक जेड जीरो है तो उसके आसपास का मैं बोलूँगा ये आपका neighborhood हो गया, ये, ये एक पॉइंट है तो यहाँ पे neighborhood हो गया, मतलब कोई भी एक पॉइंट ले लो आप, यहाँ पे ले लो तो उसके आसपास का जो एरिया है ना ओपन डिस्क का, उसमें जो है वो सारे नेबरिंग neighborhood पॉइंट आएँगे। अब <clears throat> यहाँ पे एक डेफिनेशन और है, deleted neighbourhood of a point. ये बुक में नहीं है लेकिन याद क्या रखना है डिलीटेड में कि यहाँ पे neighborhood ऑफ अ पॉइंट में ये जेड जीरो भी आता है। डिलीटेड में क्या होगा, ये जेड जीरो नहीं आएगा। गेटिंग, देखो यहाँ पे फिगर में भी बताया है, यहाँ पे एक circle जैसा किया, मतलब जेड जीरो नहीं आएगा। देखो यहाँ पे भी लिखा है zero less than Z minus Z zero less than delta. So यहाँ पे क्या minus set of Z zero कर दिया है। मैं आपको अलग तरीके से भी बताता हूँ। ये देखो ये, ये हमारा neighbourhood of a point Z zero है। ये अभी जेड जीरो जो पॉइंट है उसका neighborhood पॉइंट फाइंड करना है ना, तो ये सारे जो है यहाँ पे पॉइंट आएँगे जेड के, वो सारे ये जेड जीरो को क्या है, neighborhood है। और ये डिस्क कौन सी होनी चाहिए, ओपन। अब देखो यहाँ पे जेड जीरो को हम कंसिडर करते हैं तो neighborhood हो गया। अब जेड जीरो को नहीं लेंगे, देखो यहाँ पे डॉट है, जेड जीरो को ले उसमें कंसिडर नहीं करना, तो वो क्या हो जाएगा, डिलीटेड neighborhood. लेकिन हमें याद क्या रखना है, ये इंपॉर्टेंट है, ये, ये याद रखना है। ओके चलो, तो इसके बेस पे और डेफिनेशन देखेंगे हम तीन। यहाँ पे देखो ये neighborhood हमने देखा, कोई भी एक पॉइंट है जेड जीरो, उसके आसपास के जो जेड है वो ओपन डिस्क में आने चाहिए, उसको क्या बोलते हैं, neighbourhood point. अब यहाँ पे हम देखेंगे interior, exterior of a circle and boundary point किसको बोलते हैं। सो एक्चुअली नेम पे से हमें पता चल जाता है। Interior of a circle means circle के अंदर के पॉइंट, एक्सटीरियर मीन्स circle के बाहर के, और बाउंड्री मीन्स circle पे जो पॉइंट आएँगे वो वो एक्चुअली बेसिक हमें आइडिया हमें लग जाती है। लेकिन यहाँ पे वो जो हमें समझना है वो कौन से टॉपिक के बेस पे समझना है, ये neighborhood के। ओके, तो देखो यहाँ पे एक सिंपल सी फिगर दी है, ये एक domain दिया है हमें, ये पूरा एरिया गेटिंग। अब उसके अंदर ये एक जेड जीरो पॉइंट है, देखो डॉट करके दिखा है जेड जीरो। अब इसके आसपास का ये जो है एरिया वो उसका neighborhood पॉइंट हो गया ना। सो कोई भी एक पॉइंट ले लूँ मैं, चलो ये हम्म, ये ले लिया। अब मैं ग्रीन कलर का करता हूँ, उसके आसपास का जो neighborhood पॉइंट है, सो neighborhood पॉइंट कितने लेना है वो डिपेंड करता है डेल्टा के ऊपर, ये हम पे डिपेंड करता है, राइट। सो उसके आसपास के जो ये neighborhood पॉइंट है, जो सारे पॉइंट ये domain के अंदर हो गए, डिस्क के अंदर, तो उसको बोलते हैं interior part of the circle. Getting. देखो ये ये जेड जीरो है, तो ये जो circle किया है वो एक्चुअली क्या है, उसका neighborhood पॉइंट है। सो, सारे के सारे neighborhood पॉइंट जो है वो ये जो domain दिया है उसके अंदर ही है, तो उसको क्या बोलेंगे, interior point of a D. So Z zero जो है वो क्या हो जाएगा, इंटीरियर पॉइंट हो जाएगा। गेटिंग। अब ये एक जेड वन पॉइंट लिया है, ये domain से बाहर है, domain हमारा इतना है ये। अभी ये जेड वन पॉइंट लिया है, उसके आसपास के ये जो है नेबरिंग पॉइंट, देखो ये circle क्या है उस मतलब बताया नहीं है, लेकिन ये क्या है नेबरिंग पॉइंट, देखो ये गेटिंग। तो ये पूरे domain के बाहर है, domain के अंदर कुछ है, domain तो हमारा ये है, अभी ये तो पूरा बाहर हो गया, आउटसाइड हो गया, तो उसको क्या बोलेंगे, ये जेड वन को, Z one is a exterior point of a D. So कोई भी एक पॉइंट लेना है हमें, वो पॉइंट का जो neighborhood जो आएगा, मतलब ये पॉइंट लिया हमने, उसके आसपास का जो neighborhood है पूरा का पूरा ये domain के अंदर होगा तो इंटीरियर, और सारे के सारे जो पॉइंट neighborhood जो बाहर होगा वो उसको बोलते हैं एक्सटीरियर। तो boundary point किसको बोलते हैं? सो boundary point क्या होगा, ये देखो ये जेड टू जो पॉइंट है, तो उसके जो neighborhood हम लेंगे, देखो ये ये neighborhood है, ये circle है छोटा सा, वो उसका neighborhood है, तो उसके अंदर neighborhood पॉइंट है। तो आधे neighborhood पॉइंट देखो ये, हम्म, ये आधे neighborhood पॉइंट जो है वो हमारा किस में है, domain में है इसमें, और ये आधे जो है वो कहाँ पे है, बाहर है, domain के बाहर, तो उसको क्या बोलेंगे, boundary point. मीन्स कोई भी एक पॉइंट हो बॉर्डर पे और उसके जो नेबरिंग पॉइंट है वो आधे domain में होने चाहिए और Some uh, number of points uh, lies in a outside of the domain. Okay, then we can say that point is known as a boundary point. So topic actually बहुत इजी है। ओके, ये डेफिनेशन है, मैंने आपको अभी समझाता हूँ। ये एक circle है, देखो ओपन डिस्क में ड्रॉ कर रहा हूँ। इसके अंदर बहुत सारे पॉइंट है, ये इनफाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट है, राइट। ये ओपन डिस्क है अभी तो इनफाइनाइट नंबर ऑफ है। अब यहाँ पे मैं एक पॉइंट ले लेता हूँ ये। अब इसके नेबरिंग पॉइंट इधर इधर आएँगे आसपास के, तो सारे नेबरिंग पॉइंट कहाँ पे है, ये एक हमारा domain हो गया, डिस्क हो गई ना, उसके अंदर ही है। ओके, चलो मैं दूसरा एक कलर ले लेता हूँ यहाँ पे, पैरोट कलर। सो ये जो है वो सारे के सारे जो है वो domain, ये जो domain है उसके अंदर ही है। ये पॉइंट है ये पिंक कलर का, उसके आसपास जो है उसके ये neighborhood पॉइंट है ग्रीन कलर। तो वो सारे एक domain के अंदर है, डिस्क के अंदर है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, इंटीरियर। अभी मान लो कि ये एक पॉइंट है कोई भी, और उसके जो neighborhood है देखो ये सारे के सारे क्या है, ये जो circle हमारा है ना डिस्क उसके बाहर है, तो उसको इसको क्या बोलेंगे हम, एक्सटीरियर पॉइंट। और एक पॉइंट मैं ले लेता हूँ अभी यहाँ पे ये बॉर्डर पे, और उसके नेबरिंग, neighborhood पॉइंट हम लेते हैं अभी, सर ये neighborhood पे चलते हैं ना ये। तो देखो आधे neighborhood पॉइंट कहाँ पे आ गए, ये domain के अंदर आ गए हमारे ये डिस्क के अंदर, और आधे domain पॉइंट कहाँ पे आ गए, बाहर आ गए। तो इसको क्या बोलेंगे हम, boundary point. Okay, so concept बहुत इजी है। तो ये आज हमने देखा distance, circle, interior, exterior, annulus, neighbourhood point, boundary point. Okay, and open and close set भी हमने देखा एक्चुअली कि कोई भी circle डिस्क होता है ना, तो ये circle के अंदर के पॉइंट होते हैं तो वो ओपन, और circle के सर्कमफ्रेंस पे भी होते हैं तो उसको क्लोज बोलते हैं। और जो इम्पोर्टेंट जो है वो अभी बाकी है connected and domain, bounded region. ये जो सारे जो है दो तीन जो डेफिनेशन है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कल। और उसके बेस पे जो एग्जाम्पल आते हैं GTU एग्जाम के अंदर, उसको कैसे हमें कैलकुलेट करना है, कैसे एनालिसिस करना है, सेट जो दिए होते हैं complex number का उनका, वो हम देखेंगे अभी। ओके।